सो हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। सो यार आज के इस वीडियो में अपन लोग पढ़ेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक जिसका नाम है क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, लाभ तथा हानि। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे प्रतिशत लाभ तथा प्रतिशत हानि क्या होती है। सभी चीज़ें यहाँ पर हम लोग डिटेल्स में जानेंगे। स्टार्ट करेंगे बेसिक लेवल से और एडवांस लेवल तक जाएंगे। जहाँ दोस्तों अगर आप क्लास सिक्स से टेंथ के बीच में हैं, अगर आप ट्वेल्थ में भी हैं, तभी यह टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर यह टॉपिक आपको नहीं आता तो भी आपको क्या ही आता है, मतलब कुछ नहीं आता आपको। सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्रय मूल्य क्या होता है, यानी कि इस वीडियो में आप लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे। यानी कि फर्स्ट आपका क्रय मूल्य है, सेकंड पे विक्रय मूल्य आता है, थर्ड पे आता है लाभ और फोर्थ पे आता है हानि और लास्ट भी आपका हानि है। देखिए आपका जो क्रय मूल्य है उसको क्या कहते हैं, मैं सिंपल भाषा में आपको कहूँ तो खरीदने वाला मूल्य क्रय मूल्य होता है। तो गाइस यार सिंपल की बात करें तो यहाँ पर जो आप खरीदते हैं, जैसे मान लीजिए आप किसी मार्केट में गए, आपको एक किलो आलू लेना है, तो आप जब उस आलू को खरीदे तो वो आपके लिए क्या हो गया, क्रय मूल्य हो गया। अब जो दुकानदार, जो भी शॉपकीपर आपको वो आलू बेच दिया है, आपने जब उसको पैसा दिया तो वो भाई बेचेगा, तो वह आलू उसके लिए क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है। सो स्टूडेंट्स अगर हम सिंपल भाषा में आपको बताएं तो जो आपका बेचने वाला मूल्य होता है वो विक्रय मूल्य होता है। ये इतना बात समझ में आ गई ना, मतलब खरीदने वाला मूल्य क्रय मूल्य और बेचने वाला मूल्य विक्रय मूल्य हो गया। अब लाभ कब होता है, जब आपका विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से ज़्यादा हो तब आपको लाभ होता है। हानि कब होगा, हानि जब आपका क्रय मूल्य ज़्यादा और विक्रय मूल्य कम हो। जैसे मान लीजिए दोस्तों आप बाजार में जाते हैं और आपने दस रुपये की, दस रुपये का एक पेन खरीद लिया, ठीक है, एक पेन खरीद लिया आपने दस रुपये का, तो आपका क्रय मूल्य क्या हो गया, दस रुपया हो गया, ठीक है। अब इसी आप पेन को आप बारह रुपये में जाकर बेच दीजिए, ठीक है, बारह रुपये में जब आप बेचेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा। अब यहाँ पर बताइए आप ही लाभ हुआ या हानि हुआ, आप जरूर समझ गए होंगे कि यहाँ पर मुझे तो दो रुपये का फायदा हो गया। तो लाभ का मतलब वही फायदा होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप, आपका जब विक्रय मूल्य ज़्यादा होगा क्रय मूल्य से तो वहाँ पर आपको लाभ होगा। यहाँ पर आपको हानि किस स्थिति में होगा, जब आपका विक्रय मूल्य होगा वो क्रय मूल्य से क्या होगा, छोटा हो जाएगा, यानी कि आप ज़्यादा रुपये में खरीद कर सामान लाते हैं और कम रुपये में बेच देते हैं, तब वहाँ पर आपको क्या हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा, ठीक है। इतना चीज़ था, ये आपका बेसिक लेवल था, ठीक है। अगर आप लाभ और हानि के बारे में कभी आपने नहीं पढ़ा होगा तब आप यहाँ से समझ लीजिए कि इसमें केवल चार ही चीज़ होती है, क्रय विक्रय लाभ हानि, ठीक है। क्रय मूल्य वो होता है आपका खरीदने वाला मूल्य को क्रय मूल्य कहते हैं, विक्रय मूल्य आपको बेचने वाला मूल्य विक्रय मूल्य कहलाता है। यानी कि जब आपका बेचना यानी कि विक्रय मूल्य ज़्यादा हो क्रय मूल्य से तब लाभ होगा, और जब क्रय मूल्य ज़्यादा हो विक्रय मूल्य से तब हानि होगा, ठीक है। इतना समझ में आया ना। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ इसका सूत्र क्या होता है। सो स्टूडेंट्स आप यहाँ पर देखेंगे तो आपके इतने फार्मूले हैं, ठीक है। यानी कि आपके जो लाभ होगा, जब आप लाभ होगा, जब आप लाभ की स्थिति में अगर हमें कोई भी संख्या यानी कोई किसी का मान निकालने को कहेगा, जैसे मान लीजिए हमें क्रय मूल्य निकालने को बोल दिया जाए, विक्रय मूल्य निकालने को बोल दिया जाए, या लाभ ही निकालने को बोल दिया जाए, और आपका क्या होता है लाभ की स्थिति में कहा जाए तो आपका ये फार्मूला अप्लाई करा जाएगा, ठीक है। और जब हानि होगा तो वहाँ पर स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देखेंगे तो हानि की स्थिति में आपका क्रय मूल्य का सूत्र क्या हो जाएगा, हानि की स्थिति में जब आपका क्या हो जाएगा, जब हानि होगा तो आपका क्रय मूल्य ज़्यादा और विक्रय मूल्य कम हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, हम लोग विक्रय मूल्य में हानि को जोड़ देंगे तो आपका क्रय मूल्य आ जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे विक्रय मूल्य प्लस में हानि, ये हो जाएगा आपका हानि की स्थिति में क्रय मूल्य। अब आप विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा आपका, विक्रय मूल्य में हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे विक्रय मूल्य, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे क्रय मूल्य माइनस में हानि हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और हानि बराबर क्या हो जाएगा आपका, क्रय मूल्य, हाँ क्रय मूल्य में से हम लोग विक्रय मूल्य को घटा देंगे, ठीक है, विक्रय मूल्य, ये हो जाएगा आपका हानि की स्थिति में फार्मूला, ठीक है। अगला हम लोग बात करते हैं, अब हम लोग बात करते हैं लाभ प्रतिशत की, ठीक है, कि लाभ प्रतिशत क्या होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और बहुत सारे बंदे या फिर स्टूडेंट्स इस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। इसको आप प्रतिशत लाभ भी कह सकते हो, ठीक है, यहाँ पर ऐसे लिखते हैं इसको, या फिर लाभ प्रतिशत भी आप कह सकते हो, इसको प्रतिशत हानि बोलेंगे। इसका फॉर्मूला क्या होता है इसको जरा सोचिएगा, ठीक है। तो हम लोग अगर प्रतिशत लाभ का फॉर्मूला देखें तो प्रतिशत लाभ का फॉर्मूला भी बहुत ही आसान होता है। ये होता है लाभ, यहाँ पे लिखेंगे लाभ, इसमें मल्टीप्लाई करा देंगे हम लोग सौ का और भाग दे देंगे आपके क्रय मूल्य से, ठीक है, क्रय मूल्य, ये हो जाएगा आपका लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला, ठीक है। अब हानि प्रतिशत का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, हानि प्रतिशत का भी हम लोग यहाँ पे लिखते हैं हानि गुणे सौ और बटा यहाँ पर आपका हो जाएगा क्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य। चलिए इसमें फुल लिख देते हैं। तो चलिए यार कुछ एग्जांपल्स हम लोग लगाते हैं अपने इसी बुक में, इसी नोटबुक में, जिससे कि आपको भी अच्छे से समझ में आ जाए कि भैया मतलब कैसे लगाते हैं और कितना मतलब कैसे लगाएंगे, किस टाइप के, हाँ, किस टाइप से हल करेंगे, फॉर्मूले को किस टाइप से अप्लाई करेंगे, ठीक है। स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है जिसमें लिखा गया है यदि एक किताब का क्रय मूल्य पंद्रह रुपये है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर हम लोग लिखते जाते हैं जैसे जैसे मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूँ। यहाँ पे हमने हमारा दिया हल लिखेंगे पहले, क्रय मूल्य बराबर पंद्रह रुपया हुआ दिया हुआ, ठीक है, पंद्रह रुपये, और यहाँ पर कह रहे हैं तथा विक्रय मूल्य चालीस रुपया हो, चालीस रुपया हो, यानी कि आपका विक्रय मूल्य दिया हुआ है, विक्रय मूल्य बराबर चालीस रुपया, ठीक है। अब ये कह रहे हैं तो उस पर होने वाले लाभ और लाभ प्रतिशत की गणना कीजिए, ठीक है। इसमें हमें क्या करना है, लाभ ज्ञात करना है, ठीक है, और लाभ प्रतिशत भी ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों टाइप का हम लोग ज्ञात करेंगे, भा है, ठीक है, और क्या लिख गया यार, हाँ ये है लाभ मात्रा लाभ लाभ, ठीक। तो इसको कैसे हम लोग फाइंड करेंगे, हमें फॉर्मूला पता है कि लाभ प्रतिशत इक्वल क्या होता है। तो यहाँ पर आप देखिए लाभ प्रतिशत, पहले हम लोग लाभ का वैल्यू निकालेंगे, उसके बाद यहाँ पर सौ से मल्टीप्लाई करा देंगे, फिर यहाँ पर क्रय मूल्य से भाग दे देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें लिखना है कि लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे चूंकि लाभ, ओ सॉरी हानि बन गया भैया, लाभ प्रतिशत इक्वल होता है आपका लाभ गुणे में सौ और बटा में क्रय मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य। अब देखिए सबसे पहले लाभ निकालते हैं, तो आपका लाभ बराबर क्या होता है फॉर्मूला हमने आपको पहले बताया, ठीक है। लाभ क्या होता है, तो पहले यहाँ पर लाभ बराबर निकालेंगे, यहाँ पर निकाल लेते हैं, तो आपका लाभ बराबर हो जाएगा विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य है आपका चालीस रुपये और यहाँ पर क्रय मूल्य है पंद्रह रुपये, तो आपका लाभ कितना रुपये आ गया, पच्चीस रुपये आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लाभ का मान क्या रखेंगे, पच्चीस रख देंगे, ठीक है। चलिए आगे हल करते हैं। हम यहाँ पर लगाएंगे लाभ की जगह पर हम लोग लगेंगे पचास पच्चीस गुणे सौ और आपका क्रय मूल्य क्या है, क्रय मूल्य है पंद्रह रुपया, ठीक है। इसको आप काटते हैं, इसको जब काटेंगे तो क्या आएगा, इसको भी जरा देखिएगा।
इसको हम लोग किससे काट देते हैं, पाँच से काट देते हैं, तो पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा और यहाँ पर ये आ जाएगा बीस, ठीक है। आगे जब हल करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा पच्चीस गुणे बीस अपान में तीन, ठीक है। जब इतना आएगा तो हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्टली इसका इसका मल्टीप्लाई करेंगे और तीन से भाग दे देंगे, तो पच्चीस दूना पचास यानी पाँच सौ बटा तीन, ठीक है। अब हमें क्या करना, इसको आप ऐसे ब्रैकेट में कर लीजिए और यहाँ पे प्रतिशत लगा दीजिएगा। अगर आप ये नहीं करते तो आपका सवाल गलत भी करा जा सकता है, प्रतिशत भी आप ऐसे लगाते चलेंगे, ठीक है। अब लास्ट में आपका जो एक स्टेप और बचता है, इसको हल करेंगे तो आपका आंसर आएगा एक सौ छियासठ दशमलव सात प्रतिशत, ये लाभ प्रतिशत है और यही आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। समझ में आया ना, बहुत ही बढ़िया सवाल था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सो यार आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है, उसको पढ़ते हैं एक बार। लिखा हुआ है यदि एक किताब का क्रय मूल्य एक सौ पचास रुपये है, इस बार भी क्रय मूल्य दिया है, पहले तो हम लोग लिखते हैं क्रय मूल्य बराबर एक सौ पचास रुपया है, ठीक है। विक्रय मूल्य क्या हुआ है, विक्रय मूल्य भी हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। विक्रय मूल्य आपका दिया हुआ है किधर है, हाँ एक सौ सैंतीस दशमलव पचास, ठीक है, एक सौ सैंतीस दशमलव पचास पैसे, मतलब रुपए है, वही चीज़ है। तो हमें क्या इसमें कह रहा है, इसमें कह रहे हैं कि अगर इतना इतना हो यानी क्रय मूल्य इतना हो और विक्रय मूल्य इतना हो तो इस पर हानि और हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए, यानी कि आपका हानि ज्ञात करना है और हानि प्रतिशत भी ज्ञात करना है, ठीक है। दोनों ही अलग अलग से लगेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए लिखेंगे यहाँ पे आप लिखेंगे हल, ठीक है। अब देखिए आपका जो हानि बराबर फार्मूला क्या होता है, यहाँ पर हमने आपको बताया कि हानि बराबर जो फार्मूला होता है आपका वो होता है क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है। अब आपका क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य है एक सौ पचास और माइनस में एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच, ठीक है, इतना है। अब हम लोग क्या करेंगे, आपका जो हानि बराबर हो जाएगा, घट जाएगा दोनों, तो जब घटाएंगे तो आपका आ जाएगा बारह रुपये पचास पैसे, यानी कि इतना रुपये आपका हानि आ गया। अब हम लोग क्या लगाएंगे फार्मूला, हम लोग फार्मूला लगाएंगे हानि प्रतिशत का, चूँकि हानि प्रतिशत इक्वल हो जाएगा आपका आ, हानि, ठीक है, गुणे सौ और बटा में हो जाएगा क्रय मूल्य, ठीक है। अब हानि आपका क्या हुआ है, साढ़े बारह रुपये हुआ, बारह रुपये पचास पैसे गुणे सौ, और आपका क्रय मूल्य कितना हुआ है, डेढ़ सौ रुपये। देखो एक जीरो से एक जीरो कट गया आपका, पाँच तीन पंद्रह और पाँच दूनी दस हो गया। अब साढ़े बारह का हम लोग जब गुणा करेंगे दो से तो ये हो जाएगा चौबीस दशमलव नहीं पच्चीस हो जाएगा, साढ़े बारह और साढ़े बारह क्या हो जाएगा पच्चीस बटा क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा। अब इसका भी हम लोग यहाँ पर होल प्रतिशत लगा देते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है, जैसे हमारा पता चले कि ये प्रतिशत में निकल रहा है हमारा आंसर। तो जब आप इसको हल करोगे तो यहाँ पर आएगा आठ त्रिक चौबीस और तीन त्रिक का नौ, हाँ यानी कि तीन तीन ऐसे ऐसे आएगा प्रतिशत, ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको यह क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
सो स्टूडेंट्स, अगला का जो क्वेश्चन है वो सो थोड़ा सा टेढ़ा है, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है और लिखा गया है एक कुर्सी को चार सौ सत्तर रुपये में खरीदा जाता है और दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा जाता है, कुर्सी का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए इस बार बहुत ही आ, कम चीज़ें दी गई है, यानी कि यहाँ पर आपका क्रय मूल्य दिया हुआ है, लिखेंगे क्रय मूल्य बराबर कितना है, चार सौ सत्तर रुपये है, चार सौ सत्तर रुपये। अब यहाँ पर एक चीज़ दी गई है कि लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत यानी कि प्रतिशत लाभ इक्वल आपका है कितना, दस प्रतिशत, ठीक है। तो आपको ज्ञात क्या करना है, आपको ज्ञात करना है विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य बराबर यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही आसान चीज़ों से हम लोग यहाँ पर इस क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। यहाँ पर आप लिखेंगे चूंकि विक्रय मूल्य बराबर, विक्रय मूल्य बराबर जो आपका फार्मूला होता है वो होता है क्रय मूल्य माइनस में, नहीं इंटू है ये, और यहाँ पे लिखेंगे सौ प्लस में प्रतिशत लाभ, प्रतिशत लाभ, ठीक है, और बटा में यहाँ पर आप लिखेंगे सौ, ठीक है, कुछ इस टाइप से। हमें विक्रय मूल्य ज्ञात करना था ये, तो विक्रय मूल्य अगर डायरेक्टली लगाएंगे तो ये टाइप, ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा। देखिए तो आपके आगे हल करेंगे तो क्रय मूल्य दिया आपका चार सौ सत्तर दे दिए, सौ प्लस में यहाँ पर लिखेंगे दस बटा में सौ, यहाँ पर हल कीजिएगा तो देखिए एक जीरो से एक जीरो ये कट गया, खलास हो गया। तो यहाँ पर लिखेंगे सैंतालीस, सौ में एक सौ दस जोड़ेंगे तो एक सौ दस हो जाएगा और पूरे यहाँ पर इसका बटा क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। देखिए एक जीरो से एक जीरो भी यहाँ पर भी कट गया तो आपका हो जाएगा सैंतालीस गुणे ग्यारह, ठीक है। अब सैंतालीस और ग्यारह का गुणा कराएंगे, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, ग्यारह चौक चौवालीस और सात कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा यहाँ पर। तो इतना रुपया आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। यानी कि आपका जो विक्रय मूल्य होगा वो चार सौ सत्तानवे रुपये रहेगा, ठीक है। तो आपका क्रय मूल्य कितना था, आपने चार सौ सत्तर रुपये में खरीदा और चार सौ सत्तानवे में बेचा, तो आपको कितना परसेंट का लाभ हो गया, दस परसेंट का लाभ हो गया, ठीक है। तो इस टाइप से और एक सवाल क्वेश्चन को कर लेते हैं, उसके बाद आपको और भी अच्छे से डिटेल में बताया जाए। सो स्टूडेंट्स, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, जिसमें लिखा गया है एक व्यक्ति ने एक मेज चार सौ बीस रुपये में खरीदी। सबसे पहले जैसे खरीदी तैसे आप यहाँ पर लिख देंगे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य बराबर कितना दिया, चार सौ बीस रुपया दिया हुआ है। अगला कह रहे हैं कि उससे और उसे पंद्रह प्रतिशत की हानि पर बेच दिया गया। मेज का विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, इस बार हानि दिया हुआ है, हानि प्रतिशत इक्वल दिया हुआ पंद्रह परसेंट, ठीक है। तो हमें क्या ज्ञात करना है, हमें विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, विक्रय मूल्य, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। तो हानि की स्थिति में विक्रय मूल्य बराबर क्या होता है वो भी आपको बताया गया, पीछे आप फार्मूले को देखिए। विक्रय मूल्य बराबर ये होता है आपका क्रय मूल्य, ठीक है, और यहाँ पर ब्रैकेट में हो जाएगा सौ माइनस हानि प्रतिशत, ठीक है, हानि प्रतिशत और पूरे के बटा हो जाएगा आपका सौ, ठीक है, ये लीजिए। तो आपका यहाँ पे सवाल का जो हमने फार्मूला है वो उतार दिया, हमें इस पर वैल्यू रखना है। तो क्रय मूल्य आपका चार सौ बीस लिख देते हैं, सौ माइनस में लिखते हैं पंद्रह, पूरे के बटे हो जाएगा आपका सौ। इसको हल करेंगे चार सौ बीस, सौ में से पंद्रह घटाएंगे पचासी, बटा में आपका हो जाएगा सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया आपका। और आगे हल करते हैं बयालीस, ये हो जाएगा। आप यहाँ पर भी कटेगा तो पाँच से काटते हैं तो पाँच एकम पाँच, पाँच पाँच सत्तर पैंतीस, सत्रह आ गया, यहाँ पे दो आ गया, यानी कि सत्रह बटा दो आ गया, ठीक है। अब इसको भी दो से काट देते हैं, दो का नम दो, यहाँ पर इक्कीस आ गया, तो ये आपका मिल जाएगा इक्कीस गुणे और हो जाएगा क्या सत्रह, तो सत्रह कम सत्रह के साथ हासिल आ गया आपका एक, और सत्रह दूना चौंतीस, एक पैंतीस, तीन सौ कितना रुपया हो जाएगा आपका, ठीक है। आपका विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा तीन सौ सत्तावन रुपया, क्योंकि आपका जो क्रय मूल्य था वो चार सौ बीस रुपये था और इस पर आपने जो है आ, कितने परसेंट की हानि सहा है, पंद्रह परसेंट की। तो इस टाइप से यह सवाल आपका लग जाएगा। तो फिलहाल यार उम्मीद है कि आपको आज का चैप्टर पढ़ने में बहुत ही मज़ा आया होगा। मैं मानता हूँ मेरी जो वॉइस है वो बोरिंग लग रही है आपको, बट यार कोई बात नहीं, माइक नहीं यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि है ही नहीं, ठीक है। तो प्रयास करा जा रहा है कि माइक भी लाया जाए अच्छी क्वालिटी वाला, जिससे कि आपको जो मेरी वॉइस है वो क्लियरली आपको पहुँच जाए आप तक, ठीक है। तो मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यार बाय बाय, टाटा, ख्याल रखना अपना और घर पर रहना यार, सेफ रहो।